INDIA VS BANGLADESH एक और मैच लेके आ गया हूं आपके लिए जिसमें आप बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। साथ ही साथ पिछले न्यूजीलैंड और न्यूजीलैंड को किसी ने सोचा था कि भाई ये टीम एकदम एक रन पे तीन विकेट खो देगी? मैंने भी नहीं सोचा था, लेकिन वही मोमेंट था जिसमें हमारी जीत पक्की होती चली गई। और एक ऐसा मैच गया न्यूजीलैंड वर्सेस अफगानिस्तान का जिसमें बहुत सारा मैंने कमाया, हमारे यूजर्स ने कमाया और अब कमाएंगे हम पुणे जाके। तो पुणे में मैच रहने वाला है, एक तरफ रहने वाली है मैन इन ब्लू मतलब INDIA की टीम रोहित शर्मा की कप्तानी में, और एक तरफ रहने वाली है ओमी बांग्लादेशी की टीम BANGLADESH के कप्तान शकीब अल हसन की कप्तानी में। मैच दोपहर का रहने वाला है, दोपहर दो बजे का ये मुकाबला है। मज़ेदार ये मैच होगा क्योंकि पुणे के मैदान में आपको लबालब भरा हुआ मिलेगा, जहां पे 95% ऑडियंस हमारी मैन इन ब्लू को सपोर्ट कर रही होगी।
फैंटेसी cricket टीम के लिए अगर सबसे बेस्ट चैनल कोई ज्वाइन करना है तो वो कौन सा चैनल होगा आपके हिसाब से?
Fantasy counsel.
पाँच परसेंट तो बांग्लादेशी भी वहाँ पहुँच जाएंगे, मुझे पता है, तारों के नीचे से, जैसे कि अभी तक इलीगली ये आते रहे हैं। तो आज का मैच भरपूर कमाने वाला है, कैसे ये मैं वीडियो में आपको बताने वाला हूं। लेकिन अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो सबसे पहले करें सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर देना प्रेस, क्योंकि पूरे WORLD CUP में अगर किसी ने धूम मचा रखी है तो वो है Fantasy Counsel की टीम्स ने। एक आधा मैच ऊपर नीचे हो जाता है और उसमें मैं एडमिट भी करता हूं कि जिस दिन मैं हारा हूं कि हाँ भाई मैं इस मैच में हार गया। कोई इन्फ्लुएंसर साला कोई एडमिट ही नहीं करता है कि वो हारा है। मैं कब से देख रहा हूं कि एक बंदा तो ऐसा है जो लगातार सात सात मैच हारा है और रोज आना बोलेगा कि मैं जीत गया, मैं जीत गया, मैं जीत गया, और स्क्रीनशॉट अब कोई नहीं डाल रहा अपनी Winnings के। क्यों? सबने खेलना बंद कर दिया है। आप नोटिस कर रहे हो ये चीज? आपने कितने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रखे हैं? आप कितने लोगों की वीडियोस देखते हैं? क्या आप उनकी Winnings देख रहे हैं? क्या वो आपको दिखा रहे हैं कि हाँ भाई हम खेल के जीत रहे हैं? क्योंकि कोई खेल ही नहीं रहा है। अगर सौ बंदे टीम डाल रहे हैं तो उसमें से सिर्फ पांच बंदे खेल रहे हैं। और हाई इन्वेस्टर्स की अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा फिलहाल में मैं ही इन्वेस्ट कर रहा हूं और मैं ही सबसे ज्यादा खेल रहा हूं। और हर मैच के बाद मैं अपनी Winnings आपके साथ शेयर जरूर करता हूं, और कभी हारता हूं तो ये भी बताता हूं कि हाँ भाई आज वाले मैच में मुझे लॉस हो गया है। तो ये चीज बड़े ध्यान से सुनो यार, जो अपनी टीम से खुद नहीं खेल रहा वो अपनी टीम से आपको क्या जिताएगा, चाहे भले ही उसकी टीम ने भाई बहुत ही तगड़ी परफॉर्मेंस दी हो, मुझे कोई मतलब नहीं। अगर उसे अपनी टीम पे भरोसा होता तो वो खुद नहीं अपना पैसा लगाता। ये बात आपके समझ में जितनी जल्दी आ जाएगी उतनी जल्दी आपका अपना भला होना शुरू हो जाएगा। और ये बात मैं आपको हर दिन समझाऊंगा कि जो बंदा अपनी टीम से ना खेले आप उसकी टीम से बिल्कुल ना खेले, बस ये बात ध्यान रखना। अब चलते हैं आगे की तरफ, BANGLADESH INDIA का मुकाबला। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना क्योंकि आज एक और मैच कवर करने वाला हूं, इनफैक्ट दो और।
इस दिन होंगे तीन मैच, INDIA BANGLADESH दो बजे, सिडनी वर्सेस मेलबर्न, बिल्कुल सही सुन रहे हो, women's Big Bash League start हो चुकी है, दो दस पे पहला मुकाबला खेला जाएगा जिसमें मैं बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने वाला हूं और उस वाले मैच में बहुत ज़्यादा कमा सकते हैं। और एक और मैच होने वाला है स्कॉटलैंड वुमेन और आयरलैंड वुमेन का, उस वाले मैच में तो और ज़्यादा इन्वेस्ट करूंगा। तो उन टीम के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेंगे तो समझ लो आपकी जीत हंड्रेड परसेंट पक्की हो जाएगी। मतलब आप हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट में ही एंड करोगे अगर मेरे इन्वेस्टमेंट प्लान के अकॉर्डिंग अगर आप खेले। देखो आप मुझे देख रहे हो कितने टाइम से, आप मेरी Winnings देख रहे हो कितने टाइम से, आप जाके देखो मेरे इंस्टाग्राम पे देखो, टेलीग्राम चैनल पे देखो, आप देखते समझ जाओगे कि हाँ यार ये बंदा बहुत जीतता है और अपनी टीम से और लोगों को भी जितवाता है। सीधी सीधी बात है। तो टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है, DISCRIPTION में मैंने लिंक डाला हुआ है और जो ये वीडियो आप देख रहे हैं इसके कमेंट ऑप्शन में एक कमेंट मैंने पिन किया हुआ है, उसमें है टेलीग्राम चैनल का लिंक। तो जाएं टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें और ज्वाइन करने के साथ साथ बस फिर तो कमाना ही कमाना है। टीम पे नजर डालते हैं। ओमी बांग्लादेशी की टीम जो रहने वाली है, इसमें रहने वाले हैं नजमुल हुसैन शॉन्टो, लिटोन दास। आज तो एटलीस्ट तंजीद हसन को बाहर निकालें। पहले मैच से कह रहा हूं भाई उस बंदे को बाहर कर दो, बाहर कर दो, मत खिलाओ, मत खिलाओ। या तो वो वहां के किसी विधायक का बेटा है या चाचा उसके विधायक है, इसी वजह से वो BANGLADESH की टीम में खेल रहा है। शाकिब अल हसन, हृदय, महमदुल्लाह, मुशफ़िकुर रहीम, मेहदी हसन मिराज, तस्कीन अहमद। और ये मेहदी हसन भाई उससे पाँच सौ गुना बेहतर है, बॉलिंग भी करता है, बैटिंग भी करता है, बट फिर भी इसको बाहर कर देते हैं। हसन महमूद और मुस्तफिजुर रहमान, ये है BANGLADESH की कंप्लीट प्लेइंग इलेवन। मेन बॉलर कौन है इनके? इनके मेन बॉलर है मुस्तफिजुर रहमान, हसन महमूद, मेहदी हसन, तस्कीन अहमद, मेहदी हसन मिराज, शाकिब अल हसन। हो सकता है कि भाई आपको यहाँ पे हसन महमूद की जगह शरीफुल इस्लाम खेलते हुए दिख जाए, लेकिन एक ऐसी न्यूज़ आई थी कि मैं शरीफुल को लेके कंफर्म नहीं हूँ कि शरीफुल आज खेल रहा है या नहीं खेल रहा है। अभी तक इन्होंने कैसा खेला है टूर्नामेंट वो बताने वाला हूँ मैं आपको बहुत मज़ेदार तरीके से। तो BANGLADESH ने पहला मैच जीता अफगानिस्तान के अगेंस्ट धर्मशाला में, फिर धर्मशाला में इंग्लैंड से हार गए, न्यूजीलैंड में जाके चेन्नई से हार गए, ओ, चेन्नई में जाके न्यूजीलैंड से हार गए। अब यहाँ पे किसने कैसा परफॉर्म किया वो सुनेंगे। लिटन दास पांच रन, छिहत्तर रन, जीरो रन, फिर ये चला ही नहीं कभी। तंजीद हसन तेरह रन, एक रन, सोलह रन, इस बंदे को बाहर करो जितनी जल्दी हो सके। मेहदी हसन मिराज पहले मैच में तो इसने बड़े झंडे गाड़े, तीन विकेट भी लिए, सत्तावन रन भी मारे, उसके बाद आठ रन कोई विकेट नहीं, तीस रन कोई विकेट नहीं, नौ ओवर डालने के बाद। शांटो, शांटो चली पहले मैच में, बाकी दो मैच में मैंने इसकी ट्रेडिंग में भी गो शॉर्ट किया और मैंने इसको ड्रॉप भी किया, और देखो दोनों मैच में कमाया, और पहले मैच में मैंने अपनी टीम में लिया था। बस यही फैक्टर है जो हमें जिता रहे हैं। शाकिब अल हसन पहले मैच में तीन विकेट चौदह रन, यहाँ पे एक विकेट, यहाँ पे एक विकेट और चालीस रन। मुशफिकर रहीम दो रन इक्यावन छियासठ। ग्रैंड लीग में इन दोनों मैचों में मैंने आपको कहा था मुशफिकर रहीम को अपनी टीम में रख लेना। हृदय उनतालीस तेरह, महमदुल्ला पिछले मैच में इकतालीस, मेरी स्मॉल लीग का डिफरेंशियल पिक पिछले मैच का।
तस्कीन अहमद एक विकेट पंद्रह रन, एक विकेट सत्रह रन, कोई विकेट नहीं। मुस्तफिजुर रहमान एक जीरो एक, शरीफुल इस्लाम दो तीन जीरो विकेट। तो शरीफुल का टूर्नामेंट काफी अच्छा गया। अगर बॉलर में देखो तो सबसे अच्छा इसका गया, या फिर मेहदी हसन का, जिसने एक ही मैच में इंग्लैंड के खिलाफ चार विकेट तो लिए, उसके बाद इस बंदे को बाहर कर दिया। ये है BANGLADESH का मैनेजमेंट, जो बंदा अच्छा करता है उसे कर देते हैं बाहर। अब करते हैं BANGLADESH की स्टैट्स के बारे में बात, इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में बात। देखो एक मैच जो शंटो ने, तीन मैच जो शंटो ने खेले भारत के खिलाफ, उसमें सिर्फ 28 रन किए। लिट्टन दास ने INDIA के खिलाफ काफी अच्छा परफॉर्म किया है, 10 मैच में 305 रन है और हाईएस्ट है 121 का, जो एशिया कप में आया था। उसके बाद आते हैं शाकिब अल हसन पे, जो 19 मैच में 643 रन है और 85 हाईएस्ट स्कोर भी है इनका। उसके बाद तौहीद हृदय, जिन्होंने मारे थे चौवन रन भारत के खिलाफ, पिछले पांच मैच में फ्लॉप रहे हैं। महमदुल्ला ने खेले 18 मैच जिसमें चार सौ उनतालीस रन और 77 का हाईएस्ट स्कोर। मुशफिकुर रहीम को अगर आप देखेंगे तो 22 मैच में 573 रन और 117 का हाईएस्ट स्कोर। मुशफिकुर रहीम ने पिछले 2007 में एक बड़ा सेटबैक वो लगा था, बड़ा अपसेट था वो, INDIA जब हारी थी BANGLADESH से तो उसमें मुशफिकुर रहीम ने बहुत ही ज़्यादा अच्छी पारी खेली थी। उसके बाद आ जाते हैं मेहदी हसन मिराज पे, जिन्होंने भारत के खिलाफ खेले आठ मुकाबले, 279 रन भी करें, 100 रन हाईएस्ट भी और पांच इसने विकेट भी ले रखे हैं। तस्कीन अहमद सात मैच चौदह विकेट, भारत के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट लेने वाला बंदा यही मैंने देखा है। मेहदी हसन, ये दूसरे वाला मेहदी है, इसने एक मैच में दो विकेट लिए। मुस्तफिजुर रहमान ने ग्यारह में पच्चीस और एक मैच जो हसन महमूद ने खेला था उसमें कुछ नहीं कर पाया था। तो ये हैं इनके रिकॉर्ड्स। आगे चलते हुए INDIA का लाइनअप जब हम देखते हैं तो यहाँ पे हमें नजर आता है बहुत ही सॉलिड लाइनअप जो WORLD CUP उठाने वाला है। रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, के एल राहुल, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। ये है INDIA का लाइनअप, जिसमें आपको मेन बॉलर दिखेंगे सिराज, बुमराह, कुलदीप, शार्दुल, जडेजा और छठे बॉलर हो जाते हैं कुंगफू पांड्या, हार्दिक पांड्या। तो ये है कंप्लीट इंडियन टीम। तीन मैच इन्होंने खेले, सारे मैचों में एकदम एक तरफा विन दी है। फिर चाहे वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ छह विकेट से जीत हो चेन्नई में, या दिल्ली में अफगानिस्तान को हराना, या फिर अहमदाबाद की जमीन पर पाकिस्तान के घुटने टिकवा देना, सब में देखो छह विकेट, आठ विकेट, सात विकेट चेस करके जीते। मैं आज चाहता हूं कि INDIA पहले बैटिंग करे और टोटल को डिफेंड भी करे, ताकि पूरी तैयारी से उतरे इस WORLD CUP में। रोहित के स्कोर जीरो, एक सौ इकतीस, छियासी रन। शुभमन गिल पिछला मैच खेले सोलह रन, विराट कोहली पिचासी, पचपन, सोलह और आज मैं मान के चल रहा हूं सत्तर प्लस रन की पारी विराट कोहली के बल्ले से। श्रेयस अय्यर जीरो, पच्चीस, तिरपन, राहुल नाइन्टी सेवन, नाइनटीन, हार्दिक पांड्या 11, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट। हार्दिक पांड्या तक तो मतलब पहले मैच के बाद बैटिंग ही नहीं है। रविंद्र जडेजा तीन विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट। ठाकुर एक wicket, zero wicket. Kuldeep Yadav दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट। बुमराह दो विकेट यहां, चार विकेट यहां, दो विकेट यहां, लगातार विकेट, और अभी तक आठ विकेट ले चुके हैं जनाब हमारे। सिराज को मिले हैं अभी तक तीन विकेट तीनों मैच में। ईशान किशन जो मैच खेले थे उसमें सैंतालीस रन, अश्विन ने जो खेला था उसमें एक विकेट लिया था। मैं मान के चल रहा हूं यही लाइनअप खेलेगा INDIA और इसमें कोई फेरबदल नहीं करेगा, क्योंकि करने की जरूरत भी नहीं है। जब विनिंग कॉम्बिनेशन चल रहा है तो उसमें उंगलबाजी नहीं करनी चाहिए। अब हम आ जाते हैं इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पे। सोलह मैच खेले रोहित शर्मा ने, सात सौ अड़तीस रन है, एक सौ सैंतीस का हाईएस्ट स्कोर है BANGLADESH के खिलाफ। इस वेन्यू पे भी इन्होंने छह मैच खेले हैं जिसमें एक सौ सैंतालीस रन है और बयालीस का हाईएस्ट स्कोर है। शुभमन गिल ने जो एकमात्र मैच एक सौ इक्कीस रन की पारी एशिया कप में खेली थी और INDIA ये वाला मैच हारी थी। और कोइंसिडेंस सुनोगे, एक बार एशिया कप में BANGLADESH हारी थी INDIA से, लेकिन दो बार ही आज तक जीत पाई है, एक बार इस वाले एशिया कप में और एक बार जीती थी INDIA से बहुत पहले। उस एशिया कप के मैच में भी सचिन तेंदुलकर जी ने हमारे शतक मारा था और INDIA वो मैच हारी थी। तो ऐसा मैं आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट हमेशा एक आधा देता ही रहूंगा आके। विराट कोहली के पंद्रह मैच आठ सौ सात रन और एक सौ छत्तीस का हाईएस्ट स्कोर। पुणे में रिकॉर्ड देखो जरा, एक सौ बाईस रन का हाईएस्ट स्कोर पुणे में, तो पुणे में शतक वीर है ये हमारे। श्रेयस अय्यर ने खेले तीन मैच, उसमें एक सौ नौ रन है, बयासी रन का हाईएस्ट। इस वेन्यू पे एक मैच जो खेला था उसमें सिर्फ छह रन थे। केएल राहुल की बात करूं तो पांच मैच में एक सौ इक्यानवे रन, सतहत्तर का हाईएस्ट। वेन्यू पे चार मैच एक सौ पचासी रन और एक सौ आठ का हाईएस्ट। हार्दिक पांड्या ने भी यहाँ पे अच्छे मैच खेले हैं। अगर वेन्यू पे देखते हैं पहले पांच मैच एक सौ सत्तर रन और तीन विकेट और चौंसठ रन का highest score. Head to head में देखोगे तो दो मैच और तीन विकेट ले रखे हैं BANGLADESH के खिलाफ। बल्ले से ज़्यादा कभी परफॉर्म नहीं करते हैं ये BANGLADESH के खिलाफ, क्योंकि वैसी ज़रूरतें नहीं आई है। रविंद्र जडेजा तेरह मैच एक सौ उन्नीस रन, बत्तीस का हाईएस्ट और तेरह ही विकेट ले रखे हैं। वेन्यू पे दो मैच में दो विकेट। शार्दुल ठाकुर चार मैच में सात विकेट BANGLADESH के खिलाफ, तीन मैच में सात विकेट इस वेन्यू पे। कुलदीप यादव चार मैच में सात विकेट, वेन्यू पे तीन मैच में दो विकेट। जसप्रीत बुमराह के चार मैच में दस विकेट है BANGLADESH के खिलाफ, ग्रैंड लीग के लिए सबसे बेस्ट सीवीसी ऑप्शन, और वेन्यू पे तीन मैच में आठ विकेट। मोहम्मद सिराज के तीन मैच में है छह विकेट, और इस तरीके से टीम INDIA बन जाती है दमदार अपोनेंट इस मैच के लिए। नया ग्राउंड रहने वाला है, पिच रिपोर्ट आपको बतानी बहुत ज्यादा जरूरी है। The MCA stadium is considered to be a batting heaven, मतलब बेहतरीन बैटिंग विकेट के लिए जाना जाता है। The pitch remains great for batters throughout the match and allows them to hit the ball through its line. मतलब ये जो पूरे सौ ओवर का मैच होगा, पचास इधर पचास उधर, थ्रू आउट द गेम ये जो पिच है सेम रहने वाली है। सेम रहने का मतलब बढ़िया बाउंस रहेगा, बढ़िया पेस रहेगा और बैटिंग यहाँ पे आसान रहेगी। The sample size for the ground is small, मतलब जो सैंपल साइज है ना इस ग्राउंड का वो छोटा है। With just seven ODIs being played here, सिर्फ और सिर्फ अभी तक सात मैचेस यहाँ खेले गए हैं। The average first inning score is 307। पहला जो मतलब फर्स्ट इनिंग स्कोर रहता है 307। With the side batting first having an advantage winning four of seven matches. मतलब जो पहले बैटिंग करता है यहाँ पे अभी तक चार मैच जीत चुका है चेस के मुकाबले। तो पिच अच्छी है, बढ़िया बेहतरीन नजर आ रही है। इनके बीच में जो पिछला मैच हुआ था एक बार हम उस पर नजर मार लेते हैं। बहुत ही क्लोज मैच था, अक्षर पटेल ने लगभग जिता ही दिया था। BANGLADESH ने बनाए थे दो सौ पैंसठ रन आठ विकेट खो के। तंजीद हसन तेरह, लिट्टन के जीरो, अनामुल हक के चार, अस्सी रन थे शाकिब के, तेरह रन मेहदी हसन मिराज, हृदय के थे चौवन रन, एक रन शमीम हुसैन पटवारी और इस नसूम आदमी ने बड़ा तगड़ा बल्ला बजा दिया था, पैंतालीस बॉल में चवालीस रन मार के। यही था डिफरेंस। विकेट लेने वाले बॉलर थे मोहम्मद शमी दो, तीन ठाकुर, एक एक प्रसिद्ध अक्षर और रविंद्र जडेजा। तिलक वर्मा ने भी चार ओवर कराए थे, कुछ खास नहीं कर पाए। भारत आता है चेस करने, रोहित शर्मा जीरो पे आउट हो जाते हैं, तिलक वर्मा पांच रन पे, के एल राहुल उन्नीस पे और ईशान किशन पांच रन पे। सूर्य कुमार यादव की और शुभमन गिल की थोड़ी सी पार्टनरशिप लगती है। शुभमन गिल ने मारे थे इस मैच में एक सौ इक्कीस, बहुत फाइटिंग इनिंग्स थी यार, मजा आ गया था ये मैच तो लाइव देखता हूं मैं सारे। रविंद्र जडेजा के साथ अक्षर पटेल के ये बयालीस रन बहुत काम के थे और लगभग INDIA को मैच में वापस ले आए थे। शार्दुल के ग्यारह, छह मोहम्मद शमी और प्रसिद्ध कृष्णा के जीरो रन। आखिरी ओवर में INDIA ये मैच हारा था। विकेट लेने वाले बॉलर्स थे तंजीब हसन शाकिब दो, मुस्तफिजुर रहमान तीन, नसूम अहमद जीरो, शाकिब अल हसन एक, दो लिए थे मेहदी हसन ने और एक लिया था मेहदी हसन मिराज ने। तो अभी जो वीडियोस देख रहे हैं आपको मज़ा आ रहा होगा यकीनन। मैं आपको इतने प्यारे स्टैट्स प्रोवाइड करा रहा हूँ और बीच-बीच में मैच की प्रेडिक्शन भी दे रहा हूँ, कौन फ्लॉप हो सकता है, कौन चल सकता है। जो आप देखना है एक्यूरेटली काम करेगी आपकी ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन में, आपकी स्मॉल लीग टीम्स में। तो आप एक काम जरूर कर लें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। जैसा कि आप देख रहे हैं वन मिलियन कर चुके हैं क्रॉस। सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को करें प्रेस और WORLD CUP की सारी वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलेगी और आपको कहीं दूसरी जगह जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मेरी गारंटी है आपके लिए। आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा एक ही वीडियो में, आपके सारी टीम्स प्रोवाइड करा दूंगा एक ही वीडियो में, ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो जाए। और उसके साथ साथ ट्रेडिंग भी बताऊंगा, पर पहले इस वेन्यू पे मैच देखते हैं। INDIA इंग्लैंड, INDIA ने बनाए तीन सौ उनतीस, इंग्लैंड तीन सौ बाईस रन, पेसर्स को मिले चौदह, तो हाई स्कोरिंग मैच है, दोनों तरफ मिला के तकरीबन साढ़े छह सौ रन बने हैं। INDIA तीन सौ छत्तीस पे छह, इंग्लैंड तीन सौ सैंतीस पे चार, पेसर्स को मिले आठ विकेट, मतलब प्रॉपर बैटिंग विकेट। तो प्रॉपर बैटिंग विकेट के अकॉर्डिंग अब हमारी ट्रेडिंग आसान हो जाती है स्पोर्ट्स बाजी पे। अगर आप यहाँ पे ट्रेडिंग नहीं कर रहे हैं तो आप यकीनन एक ऐसी रेस में पीछे जा रहे हैं जहां आपको आगे जाने के लिए पैसे की जरूरत पड़ेगी और वो पैसा यहां से आ सकता है, बहुत आराम से आ सकता है। आप देखो यहाँ पे स्टैट्स प्रो है, मतलब इसका क्या है, India will win the ODI match against Bangladesh. भाई इसे करो प्ले नाउ और इसको कर दो येस। दुनिया भर के अब आप देखो, मैं नब्बे हज़ार लगा रहा हूँ, मुझे दस हज़ार रुपये का तो रिटर्न मिल ही रहा है, मेरा क्या जा रहा है जो कंफर्म चीज़ है। ये तो वही बात होगी भाई आपके पास एक करोड़ रुपए पड़ा है, एक लाख रुपए लोगे, मैं हाथों हाथ कह दूंगा लाओ दो यार INDIA की जीत पे, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मतलब दस लाख मैं बड़ा खुश हो जाऊंगा लेके, एकदम राजी आदमी। तो आप क्यों इस चीज़ में पीछे हो रहे हैं? जाओ पहले तो स्टैट्स प्रो पे यही चीज़ कर लो और उसके बाद बाद प्लेयर Stocks. यहाँ पे गो शॉर्ट और गो लॉन्ग का बड़ा मज़ेदार मसला रहने वाला है। आप सुनेंगे तो हंसेंगे भी और कहेंगे यार ये तो पैसा कमाने की बढ़िया चीज़ है। देखो हार्दिक पांड्या अगर चेस करने जाए INDIA, साठ साठ का एक शेयर मांगा जा रहा है ना, कर दो गो शॉर्ट। मान लो चालीस पॉइंट भी दिए तो आपको एक शेयर पे मिलेंगे बीस रुपए, आपने हजार भी खरीदा तो बीस हजार का प्रॉफिट। शुभमन गिल के मांगे जा रहे हैं सत्तर, बैटिंग विकेट है ना, तो लॉन्ग करो ना ही शॉर्ट करो, कोई ट्रेड मत करो, सत्तर बहुत ज्यादा है। रविंद्र जडेजा के मांगे जा रहे हैं पैंसठ, सिंस ये एक बैटिंग विकेट है, अगर INDIA पहले बॉलिंग कर रहा हो तो कर दो गो शॉर्ट। दो विकेट भी लेंगे तो पचास पॉइंट मिलेंगे, तीन विकेट भी लेंगे तो पिछहत्तर पॉइंट मिलेंगे। अब हमारे पास दस रुपए का लॉस ही तो होगा एक शेयर पे, लेकिन अगर सोचो एक ही विकेट लिया तो कम से कम चालीस रुपए का प्रॉफिट आ जाएगा। मुशफिकुर रहीम के मांगे जा रहे हैं पेन अड़तालीस, मैं तो इसे भी गो शॉर्ट कर दूंगा। और शाकिब अल हसन के मांगे जा रहे हैं सत्तर, ये नो ट्रेड, क्योंकि हो सकता है बॉलिंग बैटिंग दोनों से अच्छे पॉइंट्स दे जाएं और सत्तर से ज़्यादा देगा तो हमें लॉस ही होगा। तो ये है मेरी आज की ट्रेड्स जो आपको कर लेनी चाहिए स्पोर्ट्स बाजी पे। अपनी ट्रेड लो, फ़ायदा उठाओ। स्पोर्ट्स बाजी नहीं है तो Download करो, DISCRIPTION में इसका लिंक है, कमेंट जो पिन किया हुआ है वहाँ पे इसका लिंक है, हर जगह लिंक प्रोवाइड कर रखे हैं, बस आप कमाने वाले बनो। तो आप जाएं, Download करें और Download करने के बाद यहाँ पे खेलना चालू करें। हर चीज़ बहुत किफ़ायती और आसान है। विड्रॉल मारे, जीएसटी फ्री ऐप है, डिपॉजिट मारे, कोई टेंशन नहीं। INDIA ने अभी रिसेंटली जो मैचेस खेले हैं, पाकिस्तान को हराया सात विकेटों से, अफगानिस्तान को आठ विकेटों से, छह विकेटों से हरा दिया है ऑस्ट्रेलिया को, तो छह सात आठ। अब मान के चलो अगर चेस करने जाए तो पांच या चार विकेट से जीत रही है INDIA एटलीस्ट, कि भाई पांच विकेट से जीत गए या छह विकेट से जीत गए, ये चीज़ हो सकती है। BANGLADESH ने रिसेंटली न्यूजीलैंड से अब मात खाई है, उसके बाद इंग्लैंड से मात खाई है, अफगानिस्तान से जीत के आए, जो मैंने आपको शुरू में बता ही दिया है। एफसी की प्लेयर विराट कोहली BANGLADESH के खिलाफ बहुत तगड़ा चलते हैं और मान के चलो INDIA अगर पहले बैटिंग भी करे चाहे चेज भी करे, दोनों केस में विराट कोहली से अच्छा की प्लेयर आज कोई नहीं है। पंद्रह मैच में आठ सौ सात रन है, एक सौ छत्तीस की हाईएस्ट स्कोर के साथ। ग्राउंड पे भी एक सैकड़ा इन्होंने लगा रखा है, तो आ सकता है क्या सैकड़ा? बिल्कुल आ सकता है। शुभमन गिल, शुभमन गिल अभी बीमारी से वापस आए हैं, सोलह रन मारे हैं पिछले मैच में अहमदाबाद में, लेकिन पुणे का मैदान इन्हें सूट कर सकता है और मैं मान के चल रहा हूं BANGLADESH के खिलाफ एक आतिशी पारी आप देख सकते हैं पचास से सत्तर रनों की शुभमन गिल के बल्ले से। और रोहित शर्मा, मतलब टॉप थ्री तो आज चलेगा ही चलेगा रोहित शर्मा।
टॉप थ्री में से दो बल्लेबाज बड़ा स्कोर करेंगे और एक एवरेज रहेगा, तीनों के फ्लॉप होने के चांसेस बेहद कम है। तो सिर्फ एक ऐसी टीम बनाना जिसमें तीनों को छोड़ना, और मैं बता रहा हूँ उसके पैसे भी वापस नहीं आएंगे, बट फिर भी बनाना, क्योंकि अगर तीनों फ्लॉप हो गए तो दुआ करना भगवान ये तीनों फ्लॉप हो जाएं और आपकी उस ग्रैंड लीग में टॉप टेन में रैंक आ जाएगी। अब हम चलते हैं जसप्रीत बुमराह पे। जसप्रीत बुमराह के रिकॉर्ड देखो, चार मैच में दस विकेट, अंधे रिकॉर्ड, बहुत ही तगड़े रिकॉर्ड। तो जसप्रीत बुमराह को ड्रॉप करने की सोचना भी मत। और फिर आते हैं हम शाकिब अल हसन की तरफ। शाकिब अल हसन की जब मैं बात करता हूं तो शाकिब अल हसन से हमें एक ही चीज़ समझ आ जाती है कि बॉलिंग भी आती है, बैटिंग भी आती है, फील्डिंग भी आती है। सेकंड डाउन पे आके बैटिंग करेंगे, दस ओवर कराएंगे। INDIA की टीम में सारे राइट ही हैं ऑलमोस्ट, लेफ्टी तो है ही नहीं, तो वहां से फायदा उठाएं और शाकिब अल हसन को अपनी टीम में रखें। तो BANGLADESH की तरफ से भी हमें एक चाहिए ही चाहिए। आज कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करते हैं, क्योंकि सिंस ये दोनों टीमें आपस में बहुत खेली है। रोहित शर्मा के BANGLADEsh के बॉलर्स के खिलाफ क्या रिकॉर्ड्स हैं? रोहित शर्मा वर्सेस मुस्तफिजुर रहमान, 122 बॉल एक सौ उनतीस रन और तीन बार अपना विकेट दिया है। वहीं तस्कीन अहमद को सिर्फ एक बार विकेट दिया है, साठ बॉल में छप्पन रन मारने के बाद। बाकी किसी को विकेट नहीं दिया, ना ही मेहदी को, ना हसन को, और शाकिब को दिया है दो बार, 111 बॉल में छियानवे रन मारने के बाद। फिर आ जाते हैं हमारे विराट कोहली, जिन्होंने मुस्तफिजुर को एक बार अपना विकेट दिया है, तस्कीन अहमद को एक बार अपना विकेट दिया है, मेहदी हसन, हसन महमूद को कभी अपना विकेट नहीं दिया, लेकिन शाकिब के आगे बहुत फंसे हैं, 148 बॉल में 140 रन मारे, लेकिन पांच बार अपना विकेट भी दिया है। और लेफ्ट आर्म से और लेग स्पिनर से थोड़ा सा दिक्कत रहती है विराट कोहली को बहुत पहले से ही। फिर आते हैं हमारे शुभमन गिल, जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपना विकेट दिया था शाकिब अल हसन को, बाकी हसन को भी नहीं दिया। मेहदी हसन को मारे 19 रन, मुस्तफिजुर को मारे 16 में 25, 30 में 26 मारे शाकिब को। तो शाकिब तो एक थ्रेट है ही INDIA के लिए। केएल राहुल ने अगर अपना विकेट कभी किसी को दिया था तो वो दिया था मेहदी हसन को, हसन महमूद को भी नहीं दिया। शाकिब को 40 बॉल में उनतीस रन मारे हैं। फिर हम आ जाते हैं लिटन दास पर। लिटन दास भारत के खिलाफ चलता है। जसप्रीत बुमराह को कभी विकेट नहीं दिया, सिराज को दो बार अपना विकेट दे चुके हैं, रविंद्र जडेजा को अपना विकेट नहीं दिया और एक बार दिया कुलदीप को, एक बार दिया हार्दिक पांड्या को। शाकिब अल हसन तीन बार शिकार हो चुके हैं रविंद्र जडेजा का, मतलब left arm versus left arm और जीत गए जडेजा। एक बार दिया कुलदीप को और एक बार हार्दिक पांड्या को। फिर उसके बाद आते हैं मुशफ़िकुर रहीम, जिन्होंने INDIA के खिलाफ बहुत cricket खेली है और अपना विकेट इस वाले बॉलिंग लाइनअप में सिराज और जडेजा के अलावा किसी को नहीं दिया है। खैर किसी को ज़्यादा खेला भी नहीं है। अब चलते हैं सीवीसी की तरफ कि आज के ग्रैंड लीग के सीवीसी। देखो बैटिंग पिच है तो INDIA के टॉप थ्री में से ही कोई एक कैप्टन निकलना चाहिए।
अगर आप केएल राहुल या श्रेयस अय्यर को कैप्टन बना रहे हैं फर्स्ट बैटिंग में, तो ध्यान रहे आपको इन तीन में से किसी एक को ड्रॉप करके ही उसे कैप्टन बनाना होगा, क्योंकि तीन में से अगर एक फ्लॉप होता है तो ये आपका सेकंड डाउन या थर्ड डाउन आके कैप्टन निकल सकता है ग्रैंड लीग का। बहुत ध्यान रखना इस चीज़ों का। वाइस कैप्टन लिस्ट में आते हैं हमारे जसप्रीत बुमराह। अगर INDIA पहले बॉलिंग करे तो बुमराह, शाकिब को दोनों केस में वीसी रख सकते हैं क्योंकि ये ही सबसे सेफ चॉइस है वाइस कैप्टन की। कुलदीप यादव वीसी कब? जब INDIA पहले बॉलिंग कर रहा हो तो 30%, और जब सेकंड बॉलिंग कर रहा हो तो मैं मान के चल रहा हूं बड़े स्कोर को इसे मारने जाएंगे तब इसे 50% कॉम्बिनेशन में अपना वीसी आप ट्राई कर सकते हैं। सेकंड बॉलिंग में ज्यादा इफेक्टिव है कुलदीप यादव, मुझे ऐसा लगता है इस मैच के लिए। तो आज के सीवीसी देखना इन्हीं में निकलेंगे और कोई मुझे नजर आ नहीं रहा है। हेड टू हेड उनतालीस मैच में इकतीस जीते हैं भारत ने, आठ जीते हैं BANGLADESH ने। तो थोड़ी ग्रैंड लीग प्रेडिक्शंस आज कर ली जाएं। देखो शर्मा, गिल, विराट, दो बंदे तो हिट और एक बंदा एवरेज। फर्स्ट बैटिंग करें तो श्रेयस अय्यर भी हो जाएंगे हिट, हार्दिक पांड्या भी होंगे हिट। अब बॉलिंग में बुमराह, कुलदीप यादव ये दोनों हिट होंगे, शार्दुल ठाकुर रहेंगे एवरेज, जडेजा तो एवरेज से नीचे भी हो सकते हैं, और सिराज एवरेज। मतलब ये एवरेज का मतलब है कि ड्रीम टीम का पार्ट नहीं होने के काफी ज्यादा चांसेस। इधर से शंटो, हृदय, महमदुल्ला और मेहदी हसन ये सब एवरेज से नीचे काम करेंगे। लिट्टन दास, शाकिब अल हसन एवरेज से ऊपर काम करेंगे, मतलब ड्रीम टीम का पार्ट हो सकते हैं। फ्लॉप होने के सबसे ज्यादा चांसेस है मुशफिकुर रहीम, तस, तस्कीन के तो हैं हिट होने के चांसेस अगर पहले बॉलिंग कर रही होगी ये टीम, क्योंकि तस्कीन INDIA के खिलाफ अच्छा करता है। मुस्तफिजूर भी एवरेज रहेगा, हसन महमूद हो जाएगा फ्लॉप। और ये रहती है मेरी आज की ग्रैंड लीग की प्रेडिक्शंस। तो स्मॉल लीग टीम बनाना अब हमारे लिए और आसान हो जाएगा क्योंकि अब हमें सब पता चल चुका है और हमें यह भी पता है, बच्चा बच्चा जानता है कि खेलना कहाँ पे है। MyMaster11 पे, जो ऐप आपसे जीएसटी नहीं लेता, जो ऐप आपको रियल कैश डिपॉजिट ऑफर देता है, जो ऐप आपको लीडर बोर्ड में पांच गाड़ियां देता है, पांच बाइक देता है, आईफोन 15 और सैमसंग जेड फ्लिप देता है, इससे बढ़िया ऐप कोई हो नहीं सकता। आपके टीडीएस में रिकवरी कराता है, थर्टी परसेंट कट रहा है हर जगह, तो इसका मतलब आपका कट रहा है। तो अगर आप बचाना चाहते हैं उस थर्टी परसेंट को तो आप आए MyMaster11 पे, ताकि आप रियल कैश से, लीडर बोर्ड से जो आप टीडीएस में पैसा दे रहे हैं वो यहां से रिकवर कर सके। इस चीज का सारे लोग ध्यान रखा करो। तो खेले कहां पे? MyMaster11 पे, जहां कमीशन भी बहुत कम है। INDIA का मैच रहने वाला है, BANGLADESH से टीम हम बनाने वाले हैं और यहाँ पे चल रहे हैं हॉट कॉन्टेस्ट। उन्नीस रुपये में एक बुलेट भी मिलती है और चालीस हजार रुपये भी आपको मिलते हैं।
और साथ ही साथ Download करें MyMaster11, DESCRIPTION में लिंक है, कमेंट पिन किया हुआ है वहां पे भी लिंक है। और एक मिनट, अभी तक आपने वीडियो को लाइक करा है या नहीं करा है तो आप किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं? इतने लोग वीडियो देखते हैं, इतनी जनता वीडियो देखती है, लाइक और कमेंट में कर जाती है कंजूसी। क्या मेरी मेहनत आपको बुरी लग रही है? तो आप मुझे कमेंट में बताओ, मैं उस चीज़ को और ज़्यादा सही कर दूंगा। लेकिन अगर अच्छी लग रही है तो लाइक करना ज़रूर ज़रूर, एकदम ज़रूर। हाँ, तो कीपर की लिस्ट में चलते हैं। मान लो INDIA पहले बैटिंग करती है तो केएल राहुल को रखना पड़ेगा अपनी टीम में, मुशफ़िकर को मैं नहीं लूंगा। बैटिंग में शर्मा, विराट और गिल। ऑलराउंडर में ले रहा हूँ शाकिब अल हसन, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा को भी लेना पड़ेगा। देखो बताऊं तो बुमराह, सिराज, कुलदीप यादव, रविंद्र जडेजा। अब यहाँ पे हमें एक प्लेयर है जो लेना है अपनी टीम में। अगर INDIA पहले बॉलिंग करे तो शार्दुल को ले सकते हो, वरना यहाँ आप फिट कर सकते हो मेहदी हसन मिराज को। क्यों? क्योंकि वो बैटिंग भी करेगा, वो बॉलिंग भी करेगा, शार्दुल के ओवर कट जाते हैं। सीबीसी किसको बनाना है? सी में सबसे सेफ है शाकिब, आप शाकिब के साथ ही जाएं। और अगर INDIA चेज करने जा रही हो तो शर्मा, कोहली, गिल, इन तीनों से अच्छा सीबीसी कोई नहीं है। अब मैं आपको एक और चीज बता रहा हूं, इस मैच में मेरी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी कम, क्योंकि ठीक 2:10 पे एक और मैच है WBBL का, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और उसमें मैं अपनी इन्वेस्टमेंट बढ़ा दूंगा। अब आप मुझे एक चीज़ बताओ, आपको मैच से मतलब है या पैसे से? ये स्मॉल लीग की बात कर रहा हूँ। इस वाले मैच में मैं खेलूंगा जीएल, INDIA और BANGLADESH वाले में। स्मॉल लीग में करूंगा कम इन्वेस्ट, ग्रैंड लीग में ताबड़तोड़ इन्वेस्ट करूंगा, और फिर अगले मैच में WBBL में स्मॉल लीग में ताबड़तोड़ इन्वेस्ट करूंगा। तो इस चीज़ का रखना ध्यान। बाकी उसकी टीम आएगी टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, नहीं किया अभी तक तो। और फिर आपको, अ, डेली वहाँ पे टीम्स भी मिलेगी WBBL की, स्कॉटलैंड आयरलैंड वुमेन का मैच है उसकी भी मिलेगी, और साथ ही साथ आपको वहाँ पे गिव अवे विनर्स भी मिलते रहेंगे। तो जाएं टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, जिसने अभी तक नहीं करा है सब्सक्राइब वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को करें प्रेस, और साथ ही साथ लाइक और कमेंट जरूर कर देना।